फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं WhatsApp Ke Home screen Par Apna Photo Kaise Lagaye. यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो व्हाट्सएप का होम स्क्रीन है, जैसे यहाँ पर व्हाट्सएप हम ओपन करेंगे तो यहाँ पर इसका जो होम स्क्रीन है, यहाँ पर अभी आपको कोई भी फ़ोटो लगा हुआ नज़र नहीं आ रहा होगा। तो यहाँ पर ये जो होम स्क्रीन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो होम स्क्रीन है, यहाँ पर किस तरह से फ़ोटो लगाना है ये अभी हम सीखेंगे। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, व्हाट्सअप ओपन करना है। जैसे यहाँ पर अभी मैं व्हाट्सअप ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सेटिंग में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको आ जाना है यहाँ पर जो चैट का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद आपको आना है यहाँ पर डिस्प्ले में थीम का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, सिस्टम डिफ़ॉल्ट, लाइट और डार्क। तो यहाँ पर डार्क वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है और ओके में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो थीम है ये डार्क हो जाएगा। उसके बाद आगे क्या करना है वो भी मैं आपको बतलाता हूँ। तो सबसे पहले आपको इसे बैक कर देना है। उसके बाद आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, डिजाइनर टूल्स प्रो। आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं मॉकअप ओवरले का ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखेगा, इसमें आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अलाउ में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका फ़ोन का जो गैलरी है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर से आपको एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है जो आप लगाना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मॉकअप ओवरले का, तो आपको इसे इनेबल कर देना है। तो हम इसे इनेबल कर देते हैं और अलाउ में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिजाइनर टूल्स प्रो को यहाँ पर से इनेबल कर देना है। यहाँ पर मैं आपको दिखला देता हूँ, यहाँ पर आपको इसे इनेबल कर देना है। तो हम इसे इनेबल कर देते हैं और उसके बाद हम बैक आ जाएंगे। और जो फ़ोटो हमने सेलेक्ट किया था वो WhatsApp Ke Home screen में लग चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटिंग का ऑप्शन आपको नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। जैसे यहाँ पर जो फ़ोटो का ऑप्टिसिटी है, अगर आप उसे बढ़ाना चाहते हैं तो इस तरह से बढ़ा या घटा सकते हैं। इस तरह से आप इसे फ़ोटो को ऊपर नीचे जैसे सेट करना है आपको इस तरह से सेट कर लेना है। आप इस तरह से सेट कर ले।
उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। व्हाट्सएप ओपन करेंगे तो आपको जो फ़ोटो हमने लगाया था वो आपको यहाँ पर नज़र आएगा, आप यहाँ पर से देख सकते हैं। तो इस तरह से आप WhatsApp Ke Home screen में अपना फ़ोटो लगा सकते हैं। अगर आपको video पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.